होंग कॉंग का प्रसिद्ध तैरता रेस्टोरेंट दक्षिन चीन सागर में 1000 मीटर तक डूब दया है ये घटना होंग कोंग के पैरा सेल द्वीब के पास हुई प्रतिकोल परिस्थितियों के चलते इस जम्बो रेस्टोरांट की मुख्य बोट डूब गई हाथसे में किसी के घायल होने के ख़बर नहीं है रेस्टोरांट को बचाने का प्रयास जारी है जम्बो रेस्टोरांट जहां डूबा है वहां गहराई 1000 मीटर से भी ज्यादा है इसलिए बचा वबा राहत कारे में मुश्किले आ रही है ये रेस्टोरांट ब्रिटेन की महराणी अलिजबेट और हॉलिवुट के सूपर स्टार टॉम क्रूज जैसे तमाम दिगजों की महमान नवाजी कर चुका है 46 साल बाद दूसरी जगह ले जाया जा रहा था ख़बरों में कहा गया है कि जम्बू रेस्टोरांट की डूबने की ये घटना उस वक्त हुई जब 46 साल बाद उसे बोटों द्वारा दूसरी जगह ले जाया जा रहा था इसकी विदाई देखने के लिए मौजूद बोहुत से दर्शकों ने कहा कि एक युग का अंध हो गया है इससे पहले कई स्थानिय राजनेता उने सरकारी निवेश के साथ रेस्टोरांट को बचाने के एकच्छा व्यक्त की थी लेकिन इस विचार को हॉंग कॉंग के मुख्य कारकारी कैरी लैम ने खारिश कर दिया था